Advanced English बोलने के लिए क्या ज़रूरी है? Of course advanced words. Guys, अगर आप Advanced words का यूज़ करते हैं तो सामने वाले पर इंप्रेशन बहुत अच्छा पड़ता है, फिर वो बोलता है कि ये तो Advanced स्पीकर है। तो अगर आप बनना चाहते हैं Advanced स्पीकर और अपनी english से लोगों को करना चाहते हैं इम्प्रेस, तो इस वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखिएगा। आज आप 25 Advanced word sikhenge और इनको हम रिप्लेस कर देंगे। रिप्लेस कर देंगे का क्या मतलब है यहाँ पर देखिए, Very happy, very beautiful, very surprised, very bad, very angry, very tired, very small, very big, very important. ये Words हैं बहुत ही बेसिक जो कि आप बार-बार यूज़ करते हैं, क्योंकि आदत में है। हम बार-बार जब बोलना होता है बहुत अच्छा, Very गुड, बहुत बुरा, Very बैड, ये हमारी आदत में है। लेकिन इस आदत को ही तो बदलना है अगर आप Advanced स्पीकर बनना चाहते हैं। तो इसकी जगह पर क्या यूज़ करेंगे आप? मैं एक एक वर्ड को हटाकर, मतलब कि जैसे Very हैप्पी हटा के आप तीन Words यूज़ कर सकते हैं। ऐसे मैं आपको कई सारे Words दूंगी, टोटल 25 Words। Guys, वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखना। My name is Kanchan, you are watching me on vidyasaa। Let's begin. आप सेंटेंसेस बना पाएँ इसके लिए आपको टेंसेस आने ही आने चाहिए। तो Guys, मैंने एक घंटे में सभी टेंसेस बताए हैं, सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसे ज़रूर देख लीजिएगा। और ये वीडियो अवेलेबल है English Connection पर। तो आगे बढ़ेंगे। सबसे पहला मैंने आपको बोला Very हैप्पी था, इसे हम जब रिप्लेस कर सकते हैं किन Words के साथ, ये देखिएगा, thrilled, delighted, on cloud nine. ये तो आपके Words हो गए, ये एक फ्रेज है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं, मैं आपको बताऊंगी, बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। थ्रिल्ड, आप अक्सर लोगों को कहते हुए सुनते होंगे I am thrilled और I was thrilled, तो उसका मतलब होता है कि वो कहना चाह रहे हैं I am very happy और I was very happy. देखिए सेंटेंस कैसे बनेगा, I am thrilled to see you, that means I am very happy to see you. Instead क्या यूज़ कर लिया, थ्रिल्ड। इंप्रेशन तो अच्छा पड़ेगा ही ना। It's been ages since I have seen you, जब मैं तुमसे मिली थी तब से इतना समय हो गया। एजेस हम यूज़ करते हैं कि बहुत लंबा समय हो गया, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड नहीं बता रहे हैं, ये बोल रहे हैं बहुत लंबा समय हो गया। तो ऐसे आप इसे यूज़ कर सकते हैं, ज़रूर से कीजिएगा। अगला है डिलाइटेड। डिलाइटेड का भी मतलब हो गया very happy. You will be delighted about what I am gonna tell you, मैं आपको जो बताने जा रही हूँ उससे आप बहुत खुश हो जाएंगे। You will be delighted. ये जो फ्रेज़ मैंने कहा on cloud nine, on cloud nine का मतलब हो गया जैसे हम कहते हैं ना कि इतने खुश हूँ कि हवा में उड़ रही हूँ, तो वही सेंस यहाँ पे आता है। बहुत ज़्यादा कोई खुश हो तो यूज़ कर सकता है। I was on cloud nine when Roop propose to me. You can understand this thing कि कितनी खुशी हुई होगी मुझे। तो at that time I was on cloud nine.
Interesting right? अगला है वेरी ब्यूटीफुल। वैसे एक क्वेश्चन आपसे पूछना चाहूँगी, when was the time when you were on cloud nine? Comment section में आप लिखकर मुझे बता सकते हैं। वेरी ब्यूटीफुल को रिप्लेस कर सकते हैं आप चार्मिंग से, स्टनिंग से, गॉर्जियस से। आप तो देखते होंगे इसका यूज़ करते हैं लोग बहुत ज़्यादा, और इसका मतलब क्या है, वही वेरी ब्यूटीफुल। तो instead of saying very beautiful every time you can use all these three words. Examples देखिए, दैट बेबी इज़ चार्मिंग। ये बता दूँ आपको, चार्मिंग ज़्यादातर छोटे बच्चों के लिए यूज़ होता है, ठीक है। तो अगर छोटा बच्चा है, आपको बहुत ही प्यारा लग रहा है, ब्यूटीफुल लग रहा है, तो उसकी जगह आप चार्मिंग यूज़ करें। दैट बेबी इज़ चार्मिंग और so charming. Kanchan you look stunning today. तो किसी को भी आप कॉम्प्लीमेंट दे सकते हैं इस तरीके से। Deepika Padukone is gorgeous. I am very confused guys with this surname, it's Padukone, Padukone और Padukone. Please let me know in the comment section below, क्योंकि बड़ी कंफ्यूजन है कि सही क्या है, मुझे लिख के बता दीजिएगा प्लीज़। आगे आते हैं वेरी सरप्राइज्ड। वेरी सरप्राइज्ड का जो मतलब है आप जानते हैं, इसका मतलब कि बहुत आश्चर्यचकित, ठीक। मैं आश्चर्यचकित हो गया था, बहुत चक्का रह जाना। इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं अमेज्ड। मतलब जब आप इन्हें यूज़ करें तो वेरी नहीं यूज़ करना है, इनमें खुद वेरी इंक्लूडेड है बहुत। जब अत्यधिक होता है तो अस्टॉनिश्ड एंड यहाँ अस्टाउंडेड, ठीक। तो अब से आप इन्हें यूज़ करेंगे। आई एम श्योर कि ये तो आपने सुना है, बट ये वाला थोड़ा कम ही सुना होगा आपने, बट आप इनको आदत में डालिए, इंप्रेसिव लगेगा। I was amazed at the number of views on this shorts. Yes guys, ये एक ऐसा शॉर्ट्स है मेरे चैनल पे जिसने एक दिन में, एक दिन भी क्या, सुबह मैंने डाला, रात तक मतलब लगभग 12 घंटे में 5 लाख व्यूज़ आ गए थे। So I was amazed at the number of views on this shorts, मतलब इतने कम समय में सबसे ज़्यादा व्यूज़ अचीव करने वाली ये वीडियो है। He was astonished at the change in him, ठीक, उसके अंदर जो चेंज आया, बदलाव आया, ही वॉज अस्टॉनिश्ड, उससे वो आश्चर्यचकित था बहुत ज़्यादा। The doctors were astounded that he survived. Doctors बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित थे कि वो सर्वाइव कर पाया, ठीक, that he survive, so astounded. अब आप इन्हें यूज़ करेंगे जब कभी आप बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड हो जाएं तो। वेरी बैड, इसकी जगह आप यूज़ कर सकते हैं हॉरिबल, टेरिबल या फिर ऑफुल। तो आप वेरी बैड की जगह इन्हें यूज़ करेंगे कैसे, दैट्स हॉरिबल न्यूज़। कोई खबर आपने सुनी वो बहुत ही बुरी है, आप बोलना चाह रहे हैं that's very bad news, instead say that's horrible news. It seems like she is having a terrible day, ऐसा लगता है उसका दिन बहुत बुरा जा रहा है। That was a terrible day.
That was a terrible day मतलब that was a very bad day. So instead you used terrible. The place smelled awful. वो जगह बहुत ही बदबूदार थी, बहुत ही बदबू आ रही थी वहाँ से। क्लियर? आगे है वेरी एंग्री। वेरी एंग्री बहुत गुस्सा, क्या यूज़ कर सकते हैं? फ्यूरियस, मैड, इनरेज्ड। ठीक, furious, mad, enraged. I am furious that I wasn't told about it. मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है या मैं बहुत गुस्सा हूँ कि मुझे बताया नहीं गया था। She is mad at me for being late. मैं देर से आया हूँ इसलिए वो मुझ पर बहुत गुस्सा है। She was enraged at his stupidity. Next is very tired, मतलब बहुत थका हुआ, तो इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं एग्जॉस्टेड। I am exhausted, मैं बहुत थकी हुई हूँ। ठीक, I was, अब इसे थोड़ा सा और ज़्यादा अगर आप एम्फेसिस करना चाहते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं कम्प्लीटली या फिर utterly. I was completely exhausted और I was utterly exhausted after working 12 hours constantly. लगातार 12 घंटे काम करने के बाद मैं पूरी तरीके से थक गई थी। नेक्स्ट is very small, इसका मतलब बहुत छोटा, क्या यूज़ कर सकते हैं आप? टाइनी या फिर मिनस्क्यूल। ये एक अच्छा सा वर्ड है, याद कर लीजिए, minuscule. Look at her tiny fingers, उसकी छोटी छोटी उंगलियों को देखो, छोटे सा बच्चा होता है तो उसकी टाइनी फिंगर्स होते हैं, राइट? आर दे क्यूट? ठीक है, क्या वो क्यूट नहीं लग रहे हैं? Next, as I said minuscule, all she gave him to eat was two minuscule pieces of toast. समझ रहे हैं आप कि उसने उसे जो दिया वो क्या था? टोस्ट के दो छोटे छोटे pieces, minuscule pieces. Next is very big, मतलब बहुत बड़ा। इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं इनॉर्मस या फिर ह्यूज या फिर मैसिव। ये तीन Words हैं, तो आप इनकी आदत डालिएगा, जितने Words मैं आपको बता रही हूँ उन सबकी आदत आप ज़रूर से डालिएगा। Guys, मैं आपको रिमाइंड करा दूँ कि मेरा ऐप भी अगर आपने इंस्टॉल ना किया हो, English Connection नाम से प्ले स्टोर पर जाएँ, टाइप करें English Connection, इंस्टॉल करें, वहाँ कोर्सेज अवेलेबल हैं, अपनी english को इम्प्रूव करें आप। और बहुत ही जल्दी spoken english का भी कोर्स आ रहा है। She has an enormous house, enormous means very big, उसके पास बहुत बड़ा घर है। That was a huge mistake, वो बहुत बड़ी गलती थी। They live in a huge house, वो एक बड़े से घर में रहते हैं। Did you notice the massive walls of the castle, तुमने कासल मतलब महल, महल के बड़े बड़े दीवारों को नोटिस किया? आगे है वेरी इंपॉर्टेंट, इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं क्रूशियल या फिर एसेंशियल। ठीक, तो इन दोनों का मतलब होता है वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण। Vitamins are crucial for maintaining good health, ठीक, अच्छा स्वास्थ्य बरकरार रखने के लिए क्या ज़रूरी है, क्या बहुत ही इंपॉर्टेंट है? Vitamins. Experience is essential for this job. इस जॉब के लिए एक्सपीरियंस बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्लियर? तो गाइज इस तरीके से आपने सीख लिए 25 Words. आपको ये Words कैसे लगे और कौन सा वर्ड आपको सबसे ज़्यादा नया या फिर आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा। वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी के साथ, बहुत ज़्यादा शेयर कीजिएगा प्लीज़, ताकि सबकी मदद हो सके। और इन्हें आज से ही आप यूज़ कर रहे हैं ये भी कमेंट सेक्शन में लिख के बता दीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।